डल झील का किनारा हो और साथ में एक कप चाय हो तो क्या बात हो। यहाँ पर हम डल झील के किनारे ही हैं और यहाँ पे हमें कुछ शिकारा वाला मिले हैं जो साहब एक नून चाय हमें दिखाएंगे। नून चाय जो है वो कश्मीर की स्पेशलिटी होती है, ये गुलाबी रंग की होती है।
पियो आप ये चाय।
सर ये गुलाबी रंग की, इसमें क्या क्या डलता है, ये गुलाबी क्यों है चाय?
क्योंकि इसमें जो है चाय पत्ती के साथ साथ इसमें दूध भी डाला जाता है, दूध के साथ साथ फिर नमक भी डाला जाता है, और इस वजह से ये पिंक जैसी दिखती है।
हाँ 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 हाँ। तो ये पिंक चाय है जो यहाँ पे सर्दी में लोग ज़्यादा पीते हैं।
ऑल टाइम, ऑल टाइम।
हाँ हाँ। तो ए, लोग कहते हैं कि ज़्यादा सर्दी में ज़्यादा पीनी चाहिए।
सर्दी में भी ये, ये एक किस्म की हमारी ये कल्चर टी है, कल्चरल टी है।
हाँ,
हाँ, एवरी टाइम।
सर्दी में भी पीते हैं और सर्दी में भी।
हाँ, सुबह भी पीते हैं दस बजे और चार बजे, नहीं इकट्ठे ही बनाते हैं, चार लोगों पांच लोगों उन सब के लिए होता है।
हम्म हम्म। तो आप इकट्ठी बना के रख लेते हो? हाँ, इकट्ठी बनाते। तो कश्मीर में ये डल झील का किनारा है, ये शिकारा है। यहाँ पे जो शिकारा वाले हैं इनका कहना है कि अभी हाल फिलहाल में तो काफ़ी टूरिस्ट आया था, क्योंकि भारत सरकार भी कई बार आंकड़े देती है और कहती है बहुत टूरिस्ट जो है वो यहाँ पर आया था। अमरनाथ यात्रा जब हो रही थी तो काफ़ी टूरिस्ट यहाँ पर था, उससे पहले जून जुलाई में भी काफ़ी टूरिस्ट था। लेकिन सर अब क्या टूरिस्ट दोबारा क्या, क्योंकि सारे शिकारे खाली पड़े हैं, इसके के पीछे क्या वजह है?
क्योंकि अभी जो है अभी यात्रा का टाइम है, यात्रा के टाइम अक्सर ऐसा होता है कि काम कम होता है यहाँ, और ये कुछ कहा नहीं जा सकता है कि काम फिर से उठेगा कि नहीं उठेगा, क्योंकि अभी जो है सितंबर में इलेक्शन को इलेक्शन भी है, तो इस वजह से कुछ कहा नहीं जा सकता है, क्योंकि कश्मीर में कभी भी हालत ख़राब होती है।
हम्म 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 क्यों? हम्म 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 हम्म।
हाँ, तो ये मेन रीज़न है यहाँ का।
आपका नाम क्या है सर?
इरफान हुसैन,
इरफान हुसैन। आप शिकारा कब से चला रहे हैं?
मैं तो एक साल से चला रहा हूँ।
एक साल से चला रहे हैं। शुक्रिया आपका, शुक्रिया। तो हमने आपको दिखाई नून चाय जो यहाँ के लोग जो हैं बहुत शौक़ से और स्वाद से पीते हैं। अब थोड़ी बात कर लेते हैं यहाँ की सियासी हलचल की भी। यहाँ पर आज पहला दिन था जब कैंपेन होना था, लेकिन क्योंकि आज हालात इस तरह के थे कि पूरा दिन बादल छाए रहे और बारिश जो है वो होती रही, तो मोस्टली जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उन्होंने अपना कैंपेन जो है वो किक स्टार्ट नहीं किया। आज पीडीपी की जो मुखिया हैं महबूबा मुफ्ती, हालांकि उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें उन्होंने जो है वो सवाल उठाए जो नेशनल कॉन्फ्रेंस और साथ में कांग्रेस का गठबंधन हुआ है उसे लेकर उन्होंने सवाल उठाए। उनका कहना था कि इनका क्या अलायंस है, इनका क्या एजेंडा रहेगा ये अभी तक उन्होंने साफ नहीं किया है। जब उनसे पूछा गया कि आप क्यों चुनाव नहीं लड़ रही हैं, तो उनका कहना था कि वो पहले ही बोल चुकी थी कि जब तक स्टेटहुड रिस्टोर नहीं किया जाएगा तब तक वो चुनाव नहीं लड़ेंगी। यही बात हालांकि omar abdullah साहब ने भी की थी, लेकिन वो इस बार चुनाव लड़ रहे हैं, गांदरबल से वो चुनाव लड़ रहे हैं, उन्होंने ये जो है वो ऐलान किया है। इनफैक्ट जो महबूबा मुफ्ती हैं उन्होंने omar abdullah साहब को अपने ही उन्हीं के बयान के ऊपर जो है उन्हें याद दिलाया और उन्होंने कहा कि omar abdullah साहब खुद कहते थे कि अगर जिस तरह के हालात हैं, जिस तरह का जो रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के तहत बदलाव किया गया है jammu-Kashmir में और सारी पावर्स जो हैं वो लेफ्टिनेंट गवर्नर को दे दी गई हैं, तो अगर ऐसे में अगर एक चीफ मिनिस्टर बन भी जाता है तो उसके पास क्या पावर रहेगी, क्या हक रहेगा, ये अपने आप में बड़ा सवाल है। उन्होंने बोला कि omar abdullah साहब खुद कहते थे अगर उन्हें एक पीएन का भी ट्रांसफ़र करवाना होगा तो उन्हें लेफ्टिनेंट गवर्नर के दरवाजे तक जाना होगा। तो ये उन्होंने एक दलील जो है वो दी। उन्होंने ये भी हवाला दिया कि जब वो भारतीय जनता पार्टी के साथ उन्होंने एक मिलजुल कर सरकार बनाई थी तब उन्होंने उनके पास पावर्स थी। इनफैक्ट उन्होंने भारतीय जनता पार्टी को कंपेल किया था कि बारह हज़ार एफ I R जो हैं वो वापस ले और कई नौजवान जो हैं उन्होंने छुड़वाए भी थे। तो उन्होंने ये अपनी तरफ से सफाई दी क्योंकि उनसे हमेशा पूछा जाता है कि वो तो भारतीय जनता पार्टी की एक एलाई रही हैं। साथ में उन्होंने ये भी बोला कि जब उन्होंने उनके साथ एलाई किया था तब एक एजेंडा ऑफ अलायंस था जिसके तहत ये बोला गया था कि धारा तीन सौ सत्तर जो है वो कभी खत्म नहीं की जाएगी और पाकिस्तान से बातचीत जो है वो हमेशा चलती रहेगी। लेकिन आज के हालात ऐसे हैं कि जो आ, नेशनल कॉन्फ्रेंस है और कांग्रेस है, क्या इस तरह की बातें कह सकती है? हालांकि जो स्टेटहुड है वो एक मुद्दा है ए, सभी पॉलिटिकल पार्टीज़ का इन चुनावों में। तो जो पॉलिटिकल सियासी हलचल है वो पूरे ज़ोर शोर पर है। भारतीय जनता पार्टी ने भी मन बना लिया है, उन्होंने आठ असेंबली सीट्स पे अपने उम्मीदवार जो हैं वो उतार दिए हैं। बाकी जो बाकी की बात है वो कह रहे हैं कि वो लाइक माइंडेड पार्टीज से उनका समर्थन लेगी। अब ये लाइक माइंडेड पार्टीज कौन होंगी ये देखने वाली बात होगी। तो ये सभी चर्चा जो है वो हम NDTV India के जो यूट्यूब चैनल है आपको लगातार हम इसके बारे में बताते रहेंगे और साथ में नई नई ताज़ा ताज़ा खबरें जो हैं वो भी दिखाते रहेंगे कि क्या आ, आ, हाल है, क्या जो है कोशिशें की जा रही हैं। Kashmir Ki Chunaavi Diary में हमेशा आपको ताज़ा अपडेट्स हम देते रहेंगे। तो देखते रहिए NDTV India का यूट्यूब चैनल। तो आज फिलहाल इतना ही दोस्तों, नमस्कार।